जय श्री राम दोस्तों, sanatan good luck चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे उत्पन्ना एकादशी के बारे में। उत्पन्ना एकादशी कब है? मार्गशीर्ष माह की उत्पन्ना एकादशी की शुरुआत 8 दिसंबर 2023 को सुबह पाँच बजकर छः मिनट पर हो रही है और इसका समापन 9 दिसंबर 2023 को सुबह छः बजकर इकतीस मिनट पर होगा। ऐसे में उत्पन्ना एकादशी का व्रत 8 दिसंबर को रखा जाएगा। व्रत पारण का समय 9 दिसंबर 2023 को दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट से तीन बजकर बीस मिनट तक। तो आइए जानते हैं उत्पन्ना एकादशी क्या है। मार्गशीर्ष यानी अघन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। सभी एकादशियों की तरह उत्पन्ना एकादशी भी श्री हरि विष्णु को समर्पित है। यह एकादशी बहुत खास मानी जाती है। इस एकादशी के दिन व्रत करने से व्यक्ति के पिछले जन्म के पापों का भी नाश होता है और उसे मुक्ति मिलती है। उत्पन्ना एकादशी के दिन व्रत रखकर विधि विधान से पूजा करने से जगत के पालनहार की असीम कृपा प्राप्त होती है। इस दिन व्रत करने से श्री हरि विष्णु के साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं। तो क्या है उत्पन्ना एकादशी व्रत का महत्व? कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति उत्पन्ना एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान से करता है वह सभी तीर्थों का फल प्राप्त करता है। साथ ही इस व्रत के दिन दान करने से लाख गुना शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं इस व्रत की विधि। उत्पन्ना एकादशी के दिन सुबह उठकर व्रत का संकल्प कर शुद्ध जल से स्नान करें। इसके बाद धूप, दीप, नैवेद्य आदि 16 सामग्री से भगवान विष्णु की पूजा और रात को दीपदान करना चाहिए। इस एकादशी पर रात में भगवान विष्णु का भजन कीर्तन करना चाहिए। व्रत की समाप्ति पर श्री हरि विष्णु से अनजाने में हुई भूल या पाप के लिए क्षमा मांगनी चाहिए। अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि पर पुनः भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा कर ब्राह्मण को भोजन कराना चाहिए। भोजन के बाद ब्राह्मण को क्षमता के अनुसार दान देकर विदा करना चाहिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय श्री।